हे गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में। और आज हम बात करेंगे सात ऐसी गाड़ियों के बारे में जो कि कुछ ही महीनों के अंदर भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है यामाहा फेजर 150। ये एक एंट्री लेवल की कम्यूटर बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख दस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो हैंडल की पोजिशनिंग है वो भी एकदम अपराइट है, तो आपको बैक पेन जैसी कोई भी दिक्कत इसमें फेस नहीं करनी पड़ेगी। जो इसका टैंक है उस पर जो आपको काउल मिलता है वो बाइक को काफ़ी स्पोर्टी अपीयरेंस देने में मदद करता है। 149 सीसी का single cylinder air cooled engine आपको इसमें मिलेगा जो कि बी एस सिक्स कंप्लाइंट रहेगा। 14 बी एच पी की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क इसमें आपको मिल जाएगा और नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 मिलने वाले हैं। बाइक में आपको एनालॉग और डिजिटल का मीटर मिल जाने वाला है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको डबल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलेगा, यूबीएस ब्रेकिंग की टेक्नोलॉजी मिलेगी, तो जो स्किड वगैरह होने के चांसेस है वो इस बाइक में थोड़े कम फेस करने पड़ेंगे आपको। सामने आपको डिस्क प्लेट मिलेगी और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 तक ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है होंडा C B one twenty five R. ये एक रेट्रो नेकेड बाइक है जिसका लुक्स यहाँ पर आप सबको पसंद आने वाला है। इस बाइक की कीमत रहेगी एक लाख दस हज़ार रुपये। जो बाइक का लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। सामने आपको एलईडी हेडलाइट मिलेगी, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और बल्ब इंडिकेटर्स आपको इस बाइक में ऑफर हो जाने वाले हैं। वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder oil cooled engine आपको इसमें मिलेगा जिसमें आपको 14.7 bhp की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स आपको इस बाइक में 6 मिल जाने वाले हैं। उसमें आपको डुअल चैनल एबीएस मिलेगा, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, यूएसडी फ्रंट फोक्स आपको मिलेंगे, लेकिन INDIA में ये टेलीस्कोपिक के साथ आने वाले हैं। इंडोनेशियन मार्केट में आपको यूएसडी मिलता है, लेकिन INDIA में कॉस्ट कटिंग करने के लिए आपको टेलीस्कोपिक ही मिलने वाला है। और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा और डुअल डिस्क प्लेट आपको इस बाइक में देखने को मिल जाने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो नवंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है सिनेस 125 टेरेन। ये एक एडवेंचर बाइक है जो कि उन लोगों के लिए बनाई गई है जिनका बजट कम है और जिनको एक प्रॉपर एडवेंचर बाइक चाहिए अपनी ट्रैवलिंग के लिए। तो ये जो बाइक है ये आपको 125 सीसी में मिलेगी। इसकी जो प्राइसिंग रहेगी वो रहेगी अराउंड वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। अगर लुक्स को देखें तो बाइक का लुक्स बहुत ही बढ़िया है, हैंडल का जो पॉस्चर है वो भी अपराइट है, तो बैक पेन जैसी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। दो लोग आराम से इस बाइक में ट्रैवल कर लोगे। सामने आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलेगा, पीछे आपको बल्ब टेल लाइट मिलेगी और बल्ब इंडिकेटर्स इसमें ऑफर किए जाएंगे। और इसमें मिलेगा आपको 124 सीसी का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको 12 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इसमें आपको नंबर ऑफ गियर 6 मिल जाते हैं। जो पैनियर्स है वो भी आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड मिलेंगे, तो जब आप बाइक खरीदोगे तो उनके साथ ही आपको मिल जाने वाले हैं। स्मॉल डिजिटल डिस्प्ले आपको यहाँ पर मिलेगा, इन्वर्टेड फोक सस्पेंशन आपको सामने मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा, dual disc with dual channel ABS आपको इस बाइक में मिल जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो दिसंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फोर पर आती है हस्कवर्ना स्वार्टपिलियन 125। हस्कवर्ना कंपनी की 250 सीसी की बाइक भी भारत में चलती है, लेकिन दिन ब दिन उसकी सेलिंग्स भी गिरती जा रही है। तो अपनी सेल्स बचाने के लिए और कंपनी की इज्जत बचाने के लिए वो लोग 125 सीसी की बाइक LAUNCH कर रहे हैं, जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक है वो आइडेंटिकल रहेगा अभी की स्वार्टपिलियन 250 से, और इसमें आपको जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी आपको सेम मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको मिलेगा 124 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 14.5 bhp की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको ऑफर किया जाएगा, सिंगल चैनल एबीएस ही मिलेगा आपको, स्पोक व्हील्स देखने को मिलेंगे, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा, यहाँ पर कॉस्ट कटिंग की जाएगी और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाला है। बाकी आपको दोनों ही व्हील्स पर यहाँ पर डिस्क ब्रेक मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है होंडा सी एल टू फिफ्टी। ये जो बाइक है ये एक स्क्रैम्बलर बाइक है जिसकी प्राइसिंग रहेगी दो लाख रुपए। यहाँ पर ये जो बाइक है इसका जो लुक्स है वो आपको बहुत पसंद आने वाला है। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो हैंडल की पोजिशनिंग है वो भी अपराइट है, तो किसी भी चीज़ में आपको अनकंफर्टेबिलिटी नहीं लगने वाली है। और जो बाइक का एग्जॉस्ट पोजिशनिंग है वो बाइक के लुक्स को काफ़ी इन्हेंस कर देता है। बाइक में यहाँ पर आपको मिल जाता है 249 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 27 bhp की पावर और 21 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और यहाँ पर आपको नंबर ऑफ गियर्स 6 मिल जाने वाले हैं। सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, एलईडी इंडिकेटर्स और एलईडी टेल लाइट इस बाइक में ऑफर हो जाने वाली है। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर मिलेगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक आपको इस बाइक में ऑफर कर दिए जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो दिसंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है लेक्स मोटो एल एक्स वन ट्वेंटी फाइव। ये एक फुल्ली फेड बाइक है जो यूथ को काफ़ी पसंद आने वाली है। स्पोर्ट्स बाइक कैटेगरी में ये बाइक आती है। इसकी जो प्राइसिंग रहेगी वो रहेगी around one lakh thirty thousand rupees. Bike का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो बाइक की हैंडलिंग है वो भी यहाँ पर बहुत ही तगड़ी है और जो इसका सामने का डिज़ाइन है वो यहाँ पर थोड़ा बहुत आर वन फाइव वी थ्री जैसा लगता है। बाइक में आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेंगी, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स आपको इसमें ऑफर हो जाने वाले हैं। बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का single cylinder liquid cooled S O H C F I engine जो कि बी एस सिक्स कंप्लाइंट रहेगा, जिसमें आपको 12 बी एच पी की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाते हैं। बाइक में आपको dual disc with single channel ABS offer होने वाला है।
एनालॉग और डिजिटल का मीटर आपको यहाँ पर मिलता है। फुली फेड में ये बाइक आती है जिसमें आपको बहुत ही बढ़िया लुक्स मिल जाता है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा और 13.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इस बाइक में मिल जाने वाली है। बाकी अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक LAUNCH हो जाएगी, तो सितंबर एंड या फिर अक्टूबर के स्टार्टिंग में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है यामाहा XSR 155। इस बाइक की जो डिमांड है वो दुनिया में बहुत ज़्यादा है और INDIA में भी इस बाइक के फैंस आपको बहुत ज़्यादा मिल जाने वाले हैं। One lakh seventy five thousand rupees इस बाइक की कीमत रहेगी। रेट्रो डिज़ाइन में इस बाइक की लुक्स आती है और जो ओवरऑल लुक्स है मुझे भी इस बाइक की डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पसंद आती है। सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेंगी, एलईडी इंडिकेटर्स आपको इसमें मिलेंगे, एलईडी टेल लाइट आपको ऑफर की जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा 155 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 19.3 bhp की पावर और 14.7 एनएम का टॉर्क मिल जाता है और नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको डिजिटल मीटर मिलेगा, अपराइट हैंडल बार मिलेगा, तो किसी भी चीज़ को लेकर दिक्कत नहीं आएगी आपको चलाने में। Dual disc with single channel ABS यहाँ पर आपको ऑफर किया जाएगा। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा और नियो रेट्रो बाइक के अंदर ये बाइक आती है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो बहुत ही बढ़िया बाइक कुछ महीनों के अंदर भारतीय बाजार में आने वाली है। तो ये जो बाइक है ये दिसंबर 2023 में भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन सात BIKES में से आप कौन सी बाइक को लेना पसंद करोगे। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.